दोस्तों, बहुत सारे दोस्त मुझे पोटेंसी के बारे में पूछते हैं, आज एक घटना बताता हूं, जो बहुत सुरुवात में घटी थी, जब मैंने होमेपथी पास किया था उस समय हमको इंटर्शिप करना था, यानि पास होने के बाद कुछ महीनों तक आपको उसी कॉलेज में प्रेक्टिस करना पड़ता है, उसके बाद आपको सर्टिफिकेट मिलता है और वहाँ पे हमें सिखाया जाता है कि पेशेंट आ रहा है, तो कैसे केज टिकिंग लेना है, कैसे पहचानना है पेशेंट को, यही सब इंटर्शिप के दवरान बताया जाता है तो हम एक जैसे learner होते हैं, आप doctor बैठे हैं, हम चारो तरफ student है, हम सब देखते हैं और जब doctor नहीं होते, तो हम लोग ही patient को attend करते हैं, तो हुआ यों कि एक बार doctor नहीं थे, और मैं patients को attend कर रहा था और उस दवरान एक पेशेंट आई फीमिल जिसके पैर के तलवे में दो छेट थे और उसमें से लगातार पानी रिष्टा जा रहा था उसका पूरा मैंने केस लिया और केस लेने के बाद मैंने उसको graphitis दवा दिया 9 dose यानि एक दिन में 3 dose ऐसे 3 दिन देना था तीन दिन बाद मैंने बुलाया और वो patient को severe aggravation बहुत बढ़ा उसका तक्लिक उसे आटो रिक्षा में लेके आया गया और फिर उसको उठा के OPD मिला आया गया वहाँ पे सर ने बोला कि ये पेशिंट को किस ने दवा प्रिस्काइब किया मैंने कहा मैंने और मुझे बहुत डाट पड़ी थी दोस्तों पेशिंट चले जाने के बाद मैंने पूछा सर मैंने गल्ती कहां किया दवा मेरी गलत है तो उन्हों ने कहां नहीं आपकी दवा गलत नहीं है पर आपने पोटेंसी जितना देना चाहिए था दवाई उससे ज़्ञादा दी है 30 potency ठीक है लेकिन इतना ज़्यादा dose क्यों दिया आपने graphitis deep acting anti-soric दवा है deep acting है sulfur जैसी दवा है इतनी गहराई तक जाती है आप इतना dose क्यों दिया और उस दिन मुझे dose का महत्वा पता चला दवा सही होने के बावजूद अगर dose proper नहीं दिया गया तो जो result हमेचे यह वो नहीं मिलते है दस दिन बाद फिर वो patient आई तो उसके सारे पैर सूख चुके थे जो जखन था वो भर गया था जो hole था वो बंद हो गया था पानी का रिसना बंद हो गया था graphitis ने इतना अच्छा result दिया था दोस्तों और आज हम लोग उसी दवा के बारे में बात करेंगे graphitis black lead से बनती है और अक्सर इसके patient चिली होते हैं और जिनको ठंट से तकलीफ हो जाती है और मोटे होते हैं कोस्टी होते है यानि इनको पेट की तकलीफ होती है कॉस्टिपेशन पर पेट साफ नहीं होता मोटे होने की बज़ज़से हमेशा जो निउ बीगिनर्स हैं वो कन्फ्यूज हो जाते हैं इसमें और कहलकेरिया का आप में एपीरेंस पे कहा रहा हूं, सिम्टम पे नहीं, तो खेलकेरिया का आपको जो पीशेंट होता है, उसके स्किन बड़ी डेलिकेट होते हैं, वो थोड़ा सा धूप में जाएगा और धूप से जाके आए तो आप देखेंगे पूरा लाल हो चुगा रहता है, ऐसे लगता है स्क कुछ-कुछ जगह पे graphitis बहुत ज्यादा sensitive है, जैसे sensitive to smell, sensitive to light, sensitive to trifles, अब जैसे graphitis आँखों के लिए बहुत अच्छी दवा है, बहुत सारे problem जो आँख के हैं, वो graphitis से ठीक होते हैं, अब जैसे scrofulis ophthalmia ले लिजिए, आँखाती है न, वो, उसमें इसके दो symptom बड़े prominent हैं, एक तो photophabia, वो light की तरफ नहीं देख सकता है, और दूसरा, lacrimation, उसके आँख से पानी बहुत गेरता है, और वो पानी corrosive होता है, mucoprillant, पतला होता है, लेकिन mucos और पस जैसा दिखता है, mucos हरता है उसमें, लेकिन जहां लगता है, वहां की खाल उदर जाती है, corrosive, excoriating होता है, graphitis के जो patient के eye complain में, यह जो corners हैं, यहां पे cracks होते हैं, यहां eyelids पे cracks हो सकते हैं, वहां पे scabs हो सकते हैं, पश्यूल हो सकता है, आखों में ulcer हो सकता है, बहुत सारी आखों के problems हैं, जिसमें graphitis बहुत अच्छी तरह से काम करती है, इसके eyelids हैं, eyelids इसके ठिक हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं, और कुछ ऐसे symptom है, eyes में, जैसे बच्चा अगर लिख रहा है, तो एक ही word double double देखते हैं उसको, अगर बच्चा पढ़ाई कर रहा है, तो उसको लगता है कि सारे जो शब्द हैं, जो words हैं, एक दूसरे के पीछे भागे जा रहे हैं, सो graphitis का patient कभी भी तेज रोशनी बरदास नहीं कर पाता है, sensitive होता है उसको, उसका जब चेहरा देखेंगे आग, तो उसके चेहरे पे चिपचिपा चेहरा रहता है उसका, और उसे यह महसूस होता है, कि उसके चेहरे पे मकडी का जाला है, वो बार बार ऐसे ऐसे करता है, जैसे की जाला साफ कर रहा हूँ, cobweb साफ कर रहा हूँ, यहाँ जो forehead होता है, यहाँ पे ऐसे लगता है कि skin fold हो गई है, उसे यह महसूस होता है, ठीक है, नोज है, नोज उसकी, जैसे मैंने कहाँ, बहुत sensitive हो जाता है, smell भी बहुत sensitive हो जाता है, उस smell, flower का smell यह bear नहीं कर पाता है, उसके senses nose के acute हो जाते है, हम आम आदमियों को जो चीज़े ठीक से, हम सूख नहीं पाएंगे, यह smell नहीं ले पाएंगे, इसकी नाग तेज हो जाती है, बहुत तेज smell ले ले लेता है, कान, कुछ हैसे symptom है, जो बहुत अच्छे है, graphitis के, इसको सुनने में तकलीफ होती है, दोस्तों, tainitis के शिकायत होती है, कान में गौं गौं आवा जाती है, वो irritate हो जाता है, इस voice से, कोई कुछ बोलता है, तो ठीक से सुन नहीं पाता हूँ, लेकिन, एक peculiar चीज है, दोस्तों, अगर मैं किसी के साथ बैठा हूँ, सुनसान, एक ऐसा चेंबर है, जहां पर किसी का आवाज नहीं है, बट नेचूरल है कि मैं उसकी बाते सुन लूँगा, और वो मेरी बाते सुन लेगा, graphitis में इसका उल्टा है, graphitis के patient भीड भाड में अच्छा सुनते हैं, crowded place में अच्छा सुनते हैं, बहुत ज़्यादा भीड है, वहाँ से किसी ने आपको कुछ कहा, तो वो graphitis सुन लेता है, गाड़ी में जा रहा है, भीड भाड़ वाली जगह में है, ऐसी जगहों पे उसको सुनाई अच्छे से देता है, अगर कोई टाइनाइटिस का patient आए आपके पास और ये symptom prominent रहे, graphitis बहुत अच्छा result देगा, इसको मेठी चीजे पसंद नहीं होती है, पेट से बढ़ा दुखी होता है, ऐसे उसको incarcerated flatus होते हैं, यानि वो gas जो ना ड़कार से निकलती है, ना गैस पास होने से निकलती है, और उसका पेट भी साफ नहीं होता, मल कई दिनों तक पढ़ा रहता है, पेट साफ नहीं होता उसका, उसकी वज़़ए से पेट के इस portion में, कमर के portion में, बहुत ज़्यादा भारी बना जाता है, और उस वज़़ए से यहाँ पे टाइट कपड़े पहन नहीं सकता, पीट में उसके मल इकठा है, गैस पास नहीं हो रही है, इसके बावजूद फिर एक ग्रेफाइटिस का अच्छा लक्षन है दोस्तों, वो यह है कि इसकी तकलीफें जो हैं, वो खाना खाने से इसको बहुत भूक लगती है, बहुत ज्यादा खाना खाता है, और इसकी जितनी पेट की तकलीफें हैं, यह सारी तकलिफ हैं खाना खाने से कम होता हैं जैसे पेट में अगर अलसर हुआ या गैस्टाल या पेट दर्द कर रहा है या पेट में कैंसर है कोई भी चीज कोई भी पेट की बीमारी ले लिजिए वहाँ पे अगर पेशेंट को खाना खाने के बाद कम हो जाए तकलिफें तो ग्रेफाइटिस को जरूर याद करना अला कि और भी दवाईयां है पेट्रोलियम है, एना कार्डियम है बागी के सिंटम मैच करते हुए ग्रेफाइटिस को भूलना मत इसका जो मोशन है, ये मोशन जैसे छोटे-छोटे तुकडे होते हैं मोशन के ड्राई एक दम गोल-गोल छोटे-छोटे तुकडे, वो आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं मुकस के थ्रेड से जिसको आम भासा में आउं कहते हैं आउं जैसा होता है न वैसे म्यूकस के थ्रेड होते हैं उस तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं और ये लार्ज स्टूल होता है ठीक है? इसकी वज़े से इस स्टूल की वज़े से इस लार स्टूल की वज़े से इसको एनल रिजन में क्रैक्स आ जाते हैं फिशर की तकलीफ हो जाती है और कभी-कभी ये कंप्लेंट ज्यादा दिल तक रहा तो वहां के जो रेक्टल वेन है उसमें मोटा पा एंगॉर्जमेंट आ जाता है और पाइल्स की तकलीफ हो जाती है और वो पाइल्स इसके बहुत सेंसिटिव होते हैं बहुत तकलीफ देते हैं ग्रेफाइटीस के पाइल्स एनल रिजन में इचिंग भी होता है इसी वज़ा से ऐसा नहीं है कि ग्रेफाइटीस सिर्फ कॉंस्टिपेशन के लिए ही अच्छा है इसमें diarrhea भी होता है बट इस वेरी रेर्व जो डाइडिया होता है वह प्राउन कलर का होता है उसमें जो हम लोग खाना खाते हैं उसके undigested food particles होते हैं और इसका diarrhea बहुत बद्बू, बद्बू बहुत होता है उसमें, offensive order होता है इसके जितने भी डिश्चार्ज हैं दोस्तों, जितने भी डिश्चार्ज हैं, सब ओफेंसिव है, सब में गंध आती है चाहे वो यूरिन हो, चाहे वो डाइरिया हो, चाहे वो आखों का लेक्रिमेशन हो, कान का हो, मेंसेज हो, हर जगा बदबू रहती है यहां तक कि इसके मुझ से भी बद्बू आती है सड़े हुए औंडे जैसे रॉटण एक जैसे तो इसके जितने डिश्चार्ज हैं सब उफेंसिव है सारे डिश्चार्ज एक्सकोरियेटिंग है एक्सकुरियेटिंग का मतलब है वो डिश्चार्ज जहां लग जाते हैं वहां रॉनेस बन जाता है और जितने भी डिश्चार्ज हैं जिसे स्किन के डिश्चार्ज बोलता हूं मैं पहले हम ये कंप्लीट कर लेते हैं दोस्तों यह पेटका हो गया अब आते हैं लोग City females में इसको इसको पलसए टिला करोंग कहा गया है या जहां पलसए टिला काम करके रुख जाया उसके बाद उसकी ज़रूरत पढ़ती है जैसे नक्सओमिका का सलफर है विलाडोना का कैलकरिया का उसी तरह से पेलसेटिला का गर्रफ आथी इस के यादी पेलसी आ की लेड़ी है और उसको मैने प्सद रुट बहुत मुम्किन है कि वहां पे फ्रैर्फ आथी ड्रॉथ पढ़े बहुत कम मैंसेज होते हैं और जब इसके मेंसेज होते हैं तब इसे बहुत तकलिफ होती है इसे हैडेक होता है इसे पैरों में कमजोरी आ जाती है सेक्रम लंबो सेक्रल रिजन पर नंबनेस यानि सुन्पना जैसा महसूस होता है और वो धीरे धीरे पैर की तरफ जाता है मेंसेज की टाइम इसको बीरिंग डाउं ऐसे लगता है सारी चीजे नीचे उतर आएंगे जैसे सेपिया में होता है इसकी यूटेरस है यूटेरस का जो यूटेरस का स्वेलिंग हो जाता है यूटेरस का माउथ जो होता है उसमें हाडनेस आ जाता है इसकी ओवरी स्वेल हो जाती है और हार्ड हो जाती है यह मेंसेज के टाइम बढ़ जाता है सारी तकलिफे और मेंसेज खतम हुआ तो लिउकूरिया मेंसेज के पहले भी लिउकूरिया, मेंसेज के बाद भी लिउकूरिया और लिकॉरिया गंद, ओफेंसिव, जैसे मैंने पहले कहा न, कि इसके सारे डिश्चार्ज ओफेंसिव होते हैं, मैंसेज भी, और लिकॉरिया भी, लिकॉरिया में गंद आती है इसके लिकॉरिया लगातार बहते रहता है, होल्ड डे और नाइट before menses, after menses, मासिक के पहले और मासिक के बाद में, जहां भी लगता है लिकॉरिया वहां की, वहां रहुण रहांसे हो जाता है, इससे लगता है खाल उतट रहय गई हो, और कभी-कभी मेंसेस की जगह पर यह लियोकोर्या आ जाते है यानि मेंसेस अपसेंट होके वहां पर लियोकोर्या आ जाता है So, female genital पर यह बहुत अच्छा काम करती है Male genital पर भी इसका अच्छा काम हो जो sexual abuse की वज़ा से बहुत ज्यादा sexual activity में लिन रहते हैं कुछ दिनों बाद ऐसे महसूस करते हैं कि उनको शेक्स से अनिच्छा हो जाती है उनको खुद को अनिच्छा हो जाती हो नहीं चाहते शेक्स करना कि इरक्षन का प्रॉब्लम होता है सीमेन अपने आप निकल जाता है इसका जो स्कीन होता है इसके इरक्षन के कुछ साइट है जैसे उंगलियों पहें और टोस पे ग्रेटव होता है वहाँ पे उंगलियों के पीच में सर पे कान के पीछे जनाीटल पे यह इसके प्रॉमिनेंट साइट हैंजनेंदड बॉस्त प्रॉणे हैंyez इरुपशन होते हैं इसके यृपशन स्वींटर में बढ़ते आ और इसकी skin rough रहती है, ठीक और rough एक और site है graphitis के eruption का this, bend जो portion होता है जहाँ जहाँ bend है, यहाँ पे bend है, गुटनों में है, यहाँ पे हो सकता है जहाँ bend है, वहाँ पे होता है और जो skin होते हैं उसमें cracks पढ़ जाते हैं उसमें से bleeding होती है, painful होता है जब भी menses आता है, तो जितने भी graphitis के skin के complaints है वो बढ़ जाते हैं, during menses कान के पीछे कुछ बच्चों के रहता है, moist eruption हो जाता है उसमें से पानी टपकता रहता है, थोड़ा सा बच्चा खुजा दिया, उसमें से पानी टपकता है जनाइटर्स में हैं, जब वो रात को सोने जाता है, तो उसको इचिंग बढ़ जाती है एनर लिजन पर इचिंग होती है skin के काफी विमारियों में ये काम करती है बसलते graphitis के दूसरे लक्षन भी मिलने चाहिए इसके जो नखुन होते हैं, जैसे skin मोटी है वैसे नखुन भी मोटा होता है ठीक होता है, कभी-कभी वो नखुन तूड जाते हैं, कभी-कभी वो खुरदरे हो जाते हैं, गल जाते हैं इस तरह के complaint भी graphitis में होते हैं और इसके जो moist eczema है, eczema दो तरह के होता है, एक सूखा एक गीला तो जो गीला eczema है, उसमें से चिप-चिपा पदार्थ निकलता है जैसे मद देखा है अपने, honey-like, मद कैसे गाढ़ा होता है, चिप-चिपा होता है, वैसे उसमें से discharge निकलते हैं सो ऐसे eczema के cases में graphitis इतना अच्छी तरह से काम करता है कि पता ही नहीं चलेगा वहाँ eczema था, इतनी अच्छे से साफ कर देता है उसको और नाव माइंड ग्रिफाइटीस का पेशेंट बहुत जल्दी बेचायन हो जाता है, बहुत ज़्यादा anxious, nervous, impatient यह सारे गूंड ग्रिफाइटीस में होते हैं, छोट-छोटी बातें जो आम आदमी के लिए कुछ casual होंगी, लेकिन ग्रिफाइटीस उसको मन तक लेलता है, अरे क्या होगा अब ही क्या होगा, अभी क्या होगा, चोटी-चोटी बात में बेचायन, उसका खुद का confidence बहुत डाउन होता है, और इस low confidence की वज़ह से वह बहुत ज़्यादा बेचायन होता है, किसी चीज की assurity न लेकिन दोस्तों एक होता है न, जैसे अभी कोई चीज काम कर रहे हो, तो उसका प्लान आप करते हो, उसका प्लान बनाते हुआ, और प्लान बनाने के बाद उसमें अपना intellectual use करके उस काम को complete करते हो, पर ग्रिफाइटीस ऐसा नहीं है, ग्रिफाइटीस प्लान नहीं कर सकता उसको काम दे दीजिए, वो पूरा करेगा, खुद का intellectual use नहीं करता वो, क्योंकि इसका concentration बहुत पूर होता है, वो concentrate नहीं कर पाता, और यहां भी इसका एक खास लक्षन यह है दोस्तों, कि जो present में हो रहा है न, वो उसे याद नहीं रखता हो, जो पुरानी बाते हैं, वो याद रहती हैं, यानि old memories है न, वहाँ sharp होता है, लेकिन नया कुछ कर रहा है, वहाँ पे sharp नहीं होता है, वहाँ भूल जाता है चीजों को, पुरानी बाते अच्छी से याद होती है, अभी समझे ग्रेफाइटिस का patient कहीं चला गया, ग्रेफाइटिस लाइको दो हैं, दोन नाम आया, फिर यह गाना आया, यह फलाना नहीं गाना, सब systematic बताएगा, साब सफाई से, लेकिन उससे यह पूछेंगे न, कि what was the message, तो वो थोड़ा confused हो जाता है, और लाइको पूडियम आपको message बता देगा, इस पूरे picture का सार क्या था, यह फरक है, यह चीजे मैं बताना चाता हूँ, यह irresolute होता है, decide नहीं कर पाता, क्या करना है, confusion रहता है, अच्छा, ऐसा patient है, अगर इसको बेचैन हो गया, तो दूसरी खास बात है, कि यह रो देता है, बहुत जल्दी रो देता है, और जब रोता है न, तभी इसको आराम मिलता है, यह खास चीज है, तो graphitis का पेशे nervous हुआ, डर लगा, यह timid होता है, डर पोक होता है, डर लगा, या किसी ने डाट दिया, कुछ कह दिया, तो यह जब तक रोएगा नहीं न, तब तक इसको चैन नहीं पड़ होता, तब तक यह बेचैन होता है, यानि अपने emotion को जब तक बाहर नहीं निकाले तब तक वो बेचैन होता है, अब सोचिये, एक graphitis का पंदा है, आप उसको कोई चीज बता दीजिए, आपको लगता है वो अपने पेट में रखेगा, सुख हो, दुख हो, हसी हो, गुसा हो, कुरोध हो, कुछ भी हो, डर हो, वो रख नहीं पाता, जब तक वो एक्सप्रेस नहीं करेगा, उसको चैन नहीं मिलता, सुख ये सिम्टम बहुत अच्छे हैं दोस्तों, graphitis के, these are very nice symptoms, इन सब को मद्दे नजर रखते हुए, आप graphitis दीजिए, इसके जो complaints होते हैं, ये ठंडी से बढ़ आते हैं, कोई skin eruption हुआ है, वो दब जाए, तो इसको aggravation होता है, रात को बेट पे सोने गया, तो aggravation होता है, सुबह के बगए aggravation होता है, शाम के वक्त, रात के वक्त, और इसका ameloration है, इसका एक खास चीज़ है, जैसे पेट का मैंने बताया था, कि जब वो खाना खाता है, तो इसकी सारी तकलीफे कम होती है, उसी तरह graphitis का जो पेट का constipation है, वो गरम दूद पीने से, जैसे ब्रायोनिया में है, वैसे इसमें भी है, गरम दूद पीने से इसे राहत मिलती है, खुली हवा में जाने से इसे राहत मिलती है, रोने से इसे राहत मिलता है, अपने आपको express करने के बाद इसे राहत मिलता है, तो aggravation and ameloration है, mostly I would tell you कि इसका 30 का एक डोस देके वेट करिए, यह बहुत deep acting रहे, यह anti-soric remedy है दोस्तों, उसके बाद जरूरत पड़ी तो 200 पावर दीजिए, वरना मत दीजिए, और 200 पावर का भी single dose, दोस्तों, graphitis के बारे में यह सारे information, जो छोटी से समय में आप लोगों को दे सकता था मैंने दिया, इस graphitis को लेके जो भी आपके सवाल होंगे, और आप पूछना चाहते हैं तो जरूर पूछेगा, कोई अपना राय देना चाहता है graphitis पे, प्लीज दो, यह वेलकम, थैंक य।